हाय गाइस, आजकल सभी लोग चाहते हैं ऐसा कोई नाश्ता हो जो बिल्कुल कम समय में बनकर रेडी हो और हेल्दी भी हो। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ शेयर करूँ बेसन के चीले की recipe, जो कि बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है और बिल्कुल कम समय में बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इसको कैसे बनाना है। सबसे पहले मैंने लिया एक बोल, उसमें डाला है एक कटोरी besan, उसमें डाला है बारीक कटा हुआ pyaz और साथ में hari mirch डाल दी है बारीक कटी हुई, और डालेंगे अदरक लहसुन मैंने ग्रेट कर लिया, आप चाहे तो इसका पेस्ट भी डाल सकते हैं। और साथ में डाला हरा धनिया बारीक कटा हुआ, और साथ में डाल देंगे नमक, लाल मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा haldi powder कलर आने के लिए, और Dhaniya powder. सभी चीज़ों को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें पानी थोड़ा थोड़ा डाल करके एक अच्छा सा फ्लोइंग बैटर रेडी कर लेंगे। पाँच से दस मिनट के बाद फेंटने के बाद ये हमारा बैटर कुछ इस तरह हो जाता है। इसको इसी तरह फेंट लेंगे और 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। फिर चलते हैं 10 मिनट के बाद हमारा पैन एकदम गर्म है, उसमें थोड़ा सा तेल लगा लेंगे और अपने बैटर को इस तरह से डाल देंगे। एक से दो चम्मच डालें, जितना भी आप चीले का साइज़ रखना चाहते हो उसके अकॉर्डिंग आप इस पर बैटर डालें। यहाँ पे बैटर अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, थोड़ा पतला हो जाएगा ये चीला, और ऊपर से इस तरह से तेल थोड़ा छिड़क देंगे और एक साइड पक जाएगा। उसके बाद इसको फ्लिप कर देंगे, हम दूसरी साइड भी इसको बढ़िया से पका लेंगे। इसकी जो फ्लेम रहेगी वो लो टू मीडियम रहेगी। ये देखिए हमारा ये वाला चीला बनकर एकदम तैयार हो गया, दोनों साइड अच्छे से पक चुका है। अब इसको हम अपनी प्लेट में अलग निकाल लेंगे। अब दूसरा चीला बनाते हैं, सेम उसी प्रोसेस से तेल लगा लेंगे पैन में और उसके बाद हम ये अपना बैटर डाल देंगे। उस पर बैटर को अच्छे से स्प्रेड कर देंगे, थोड़ा पतला कर देंगे जिससे पकने में आसानी हो, और ऊपर से तेल छिड़क देंगे और एक साइड पक जाए उसके बाद इसको फ्लिप कर देंगे। फ्लिप कर दिया है, ऊपर से भी थोड़ा सा तेल लगा दिया है। अब ये लीजिए कुछ ही मिनटों में ये वाला चीला भी हमारा बनकर रेडी हो गया। इसी तरह करके सारे चीले रेडी कर लेंगे। तो देखा आपने कितने कम समय में हमारा besan ka chilla रेडी हो जाता है। अगर सुबह आपको नाश्ते में बनाना है या शाम को नाश्ते में बनाना है तो आप besan ka chilla बिल्कुल प्रीफर करिए। अगर आप चैनल पे मेरे नए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब बटन दबाइए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.